आज से हम भगवान बुद्ध की जो उस समय के वतरण्व के आसपास में एक भासा जिसको मगदी या पाली बोलते हैं, उसको सरल रूप में बताने का प्रियास करेंगे, जो आज हिंदी बोल रहे हैं, और जो यह हिंदी भासा जो मैं इस समय बोल रहा हूँ, यह हिंदी भासा पाली के समय या भगवान बुद्ध के समय में इसके कहीं कोई आता पता नहीं था, भगवान बुद्ध के समय में जो भासा बोली जाती थी, एक तो भासा थी चंदस, यानि जो चंद में बोली जाती थी, चंद के रूप में उसको वैद की भासा यानि वैद की भासा या चंद की भासा एक भासा थी जो प्योर पब्लिक की भासा थी आम आदमी भासा थी जो प्राकर्टिक थी जिसको मगदी बुला करते थे मगदी को यह बाद में पाली का नाम दिया और एक छंदस और पाली को मिला के यानि छंदस को और मगदी को मिला के अर्ध मागदी यानि आधी मागदी होती थी जिसको आधी पाली बोल सकते हैं जिसमें जो जैन के लोग थे जो जैनिन वाले लोग थे उन्हें अपने आगम लिखे हैं, अपने उन्होंने साहिते लिखे हैं और वो इसको इस्तमाल कर देते तो तीन भासाओं की बात लगवग मिलती है पाली को सीखना इसनी जरूरी है क्योंकि पाली बहुत सरल है और पाली मैं धम को आसानी से समझा जा सकता है और पाली बहुत सरल इसनी है क्योंकि पाली आज भी मैं जो बोल रहा हूँ वो पाली का ही रूप है पाली को नई भासा नहीं है प्राचीन समय से जो हमारी लोग बोलते आ रहे हैं वो पाली ही भासा है क्योंकि संस्कृत भासा पाली के बाद बनी है पाली का मतलब है प्राकर्तिक पाली जो प्रकर्ति से बनी है मनुस्य ने खुद बोलनी सीखी है और संसकारित का मतलब है जो उस भासा को संसकारित किया गया है या उसमें कुछ जोड़ा गया है या घटाया गया है वो संसकारित भासा हो गई और भारत में लगबग 1600 भासाइं बूली जाती है और इन 1600 भासाओं में 122 भासा ऐसी है जो major भासाइं जो important भासा है और 22 भासाइं ऐसी है जो हमारा सम्विधान सुविकार करता जिनको ये कहता है कि ये सम्विधान की main भासा है और हिंदी राष्ट भासा नहीं है सम्विधान के हिसाब से आज की डेट में भी मगर सबसे ज़्यादा हम जो इस्तमाल करते हैं वो continental भासा यानि की अंतराष्ट भासा जो इंगलिस है उसका इस्तमाल भारत में करते हैं तो पाली के वारे में बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूँँगा कि पाली सीखने के लिए आपको 10 दिन की क्लास जो प्रोफिसर गर्पाल जी चलाते हैं और भो 10 दिन का रेजीदेंस्य क्λάस चलाते हैं वो बहुत उतम है मैंने वो क्लास की हुई है आज जो मैं कुछ पाली में आपको बताने की स्थिती में हूँ वो वहां से मैंने सीखा है तब ही मैं आपको बता पा रहा हूँ मैं यहां इन बॉक्स में आपको प्रोफिसल गरपाल जी का नमबर दूँगा उन किलासे चलती रहती हैं वो नमबर लेके आप उनसे डायट कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और जिनको पाली सीखनी है वो दस्तिन का कोर्स उनसे वहां कर सकते हैं और जैसे मैं आज पाली में आपको बता रहा हूँ फिर आप वैसे ही पाली लोगों को बता सकते हैं पाली का बहुत अच्छा ध्यन, बहुत बड़िया पाली वो सिकाते हैं, बोलना भी सिकाते हैं, लिखना भी सिकाते हैं और पढ़ना भी सिकाते हैं और बहुत और फ्री और मनी कोड़ से कोई इसका चार्ज नहीं है, बिल्कुल कोई पैसा नहीं है, रेजिदेंसल खर्चा आपको खुद देना होगा, दें या ना ना दें, वो बड़े द्यालू है, बड़े अच्छे हैं, क्योंकि उनको सिखाने का शौक है, तो आप वहाँ उनको जाके सीख सकते हैं, देखिए, पाली कोई टफ भासा नहीं है, कोई कहता हो कि पाली कैसे सीखेंगे, कैसे नहीं सीखेंगे, पाली, बहुत यह क्योंकि हिंदी में, जो लोग हिंदी पढ़ते हैं, और सुनते हैं, जानते हैं, या हिंदी से समधित कोई भी भासा, वो पाली को फटाफट छे महिने में तीन महिने में एक साल में सीख सकते हैं आराम से क्योंकि पाली जो परानी भासा है इसके आपको पाली के नाम के बहुत साथ गाउं भी मिलेंगे और पाली वाल जो लोग हैं पाली वाल वो लोग हैं जो पाली को सीखते थे और सिखाते थे वो आज भी भारत में पाली वाल लोग हैं राइस्थान में तो पूरा पाली का पाली एक जिलाबी है और पाली बहुत ज़्यादा गाउं में है तो पाली कोई ऐसी हो नहीं है कि जो लोगों में भासा पचलता है उसी मदैने हैं तो उन्होंने सिस्पश टादिस दिया था कि आपको सिरफ पाली या ऐसी भासा में convert करना है जितना भी material है जो भी इसमに सेखाया है जो आम भासा है ऐसी भासा में नहीं करना जो भी जाते हो कि या जो special work की या बहुत कम लोग लोग की भासा है ऐसी भासा में इनको convert नहीं करना और ये बात मानी गई इसलिए और भासाओं में क्योंकि बाद में संस्कत में भी उसाहित्य चेंज हुआ और अर्दमागदी में भी मिलता है जो जिसमें जैन के आगम लिखे हुए है तो पाली को सीखने के लिए आपको करना क्या है पाली को सीखने के लिए आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि पाली कैसे काम करती है देखिए आप जब बोलते हैं बुद्धो और बुद्धा आपने देखा होगा अंग्रेजी में बुद्धा बोलते हैं तो बुद्धा जो बोलते हैं बुद्धा का मतलब है बहुत सारे बुद्धा और बुद्धो का मतलब है एक बुद्ध अगर आप मेरा नाम बोलेंगे सुधीरो तो इसका मतलब है एक सुधीर और अगर बोलेंगे सुधीरा तो इसको मतलब बहुत सारे सुधीर होगे यह बड़े सिंपल सी बात है हम बोलते हैं बुद्धंग नमामी बुद्धंग नमामी तो बुद्धंग जो शब्द है बाद में अंग लगा हुआ है बुद्धंग नमामी को हम हिंदी में बोल सकते है बुद्ध की नमामी यानि बुद्धंग का मलब है बुद्ध की नमामी अब बाद में हमने इसमें हिंदी में की जोड़ दिया यानि बुद्ध की कर दिया और बुद्ध की को अगर एक शब बोलेंगे पाली में तो बुद्धंग हो जाएगा बुद्धंग नमामी यानि बुद्ध की नमामी और बहुत सारे बुद्धों की नमामी यानि बहुत सारे बुद्धों की नमामी तो बुद्धेन अमामी हो गया यहां जो का, की, के, से, पर, मे यह शब्द, पाली के अंदर शब्द के साथ जुड़े होते हैं और इनके छोटा सा एक नियम है जादा बड़ा नियम नहीं है जैसे हम कहते हैं बुद्धेन यानि ये कहेंगे ये काम किसने किया तो हम कहेंगे बुद्धेन बुद्धेन का मतलब है बुद्ध के द्वारा हुआ या ये काम किसने किया तो हम कहेंगे सुधिरेन यानि सुधिर के द्वारा हुआ या सुधिरने किया कितना आसान है अगर बहुत सारे बुद्ध करते हैं तो कहेंगे बुद्धे ही किसने किया ये काम बुद्धे ही यानि इतने सारे बुद्धों ने किया ऐसे ही अगर हम कहते हैं आपने देखा होगा क्या कहते हैं नमो बुद्धाय, नमो बुद्धाय बोलते हैं, तो नमो बुद्धाय का मतलब है, बुद्ध के लिए नमन, इसको हम नमो बुद्धस्य भी बोलते हैं, यानि किस के लिए नमन है, बुद्ध के लिए नमन है, यानि कोई अगर सुधीर के लिए नमन करेगा, तो वो करेगा स सुधीराय या सुधीरस्य नमन तो इतना सिंपल है यानि के लिए जो शब्द है वो सिर्फ इस या आय से जुड़ गया है हम कितनी वाश समार करते हैं नमो बुद्धाय नमो बुद्धस्य यानि बुद्ध के लिए नमन इतना स्पष्ठ है अगर हम یہ कहें के यानि के जैसे अमरसर शे तो इसका एक बला सिंपल सा है के अमरसर तो अमरसर से का मतलब अमरसर तो आज भी पंजाबी में ये बोला जाता है भटिंडा तो अमरसर तो या मुंबई तो या गुजरा तो या क्या बोलते हैं दिली तो तों का मतलब है से तो पाली से ही ये से बना है मगर इसके तीन शब्द और भी आते हैं जिसमें बुद्धा, बुद्धमा और बुद्धस्मा यानि ये चार शब्द हैं चार शब्द यान ना रहें आप एक याद रखें तो लगा दें यानि सुधीर तों, सुधीर से मुंबई से तो से का मतलब यहां ऐसा आ जाता है और फिर अगर काकी के हैं यानि कि ये किस की किताब है हमके बुद्ध की किताब है तो बुद्धस्य बुद्धस्य का मतलब है बुद्ध की किताब यहीं बुद्ध से अगर कहेंगे तो बुद्ध की हो गया ऐसे ही अगर हम यह कहें कि यह में या पर्मे अगर करें तो बुद्ध हो गया बुद्ध मी हो गया तो यह इस तरह ऐसे बहुत सिंपल चलते है इसमें ज्यादा कोई खास बात नहीं है आप एक किताब लेंगे जो 31 दिन में पाली कैसे सिखा है वो किताब आप मंगा लें या पाली की कोई किताब मंगा लें उसमें आप देखेंगे जैसे जैसे आप क्या बोलते हैं पढ़ते जाएंगे और ये वीडियो देखते जाएंगे वैसे वैसे आपको समझ में आता जाएगा ये बहुत ही आसान और बहुत ही सरल है पाली में पाली में जैसे आपने हरियाने में एक देखा होगा कहते हैं कित हांडरा है अरे कित हांडरा है हांडरे का मतलब होता है घूमना पाली में हाडने का मतलब घूमना होता है क्योंकि भगवान बुद्ध कमासपुर में आये थे और सारे के सारे लोग इरान तक बुद्धिश थे तो पाली यहां से लेके इरान और चीन और जापान और वहां तक फैली हुई है जो सुंग, मंग, तंग, जुंग, अंग, वंग्र है यह सारे अंग वाले वर्ट जितने भी हैं पाली के हैं जो समय समय पर आप जैसे जैसे पढ़ेंगे आपको सौंच में आएगा यह ची, चा, चूंग वाले भी सारे वर्ट पाली के हैं जो उधर चलते हैं तो ये बहुत एक इंटरनेशनल भासा है पाली और ये थोड़ी सी भूरी जा चुकी है अगर आप थोड़ा सा इसको याद करेंगे तो आप खुद पाली बोलते हैं पाली के दूसरे सेसन में हम इसको और सिंपलफाई करके सरल करके आपको बताएंगे धन्यवाद झाली झाली औरस्टा ओक लिखता करेंगे तो देदी भूटंड़ाई वाला याली पिरियूद याली याली जादे प्लज़ा हैं इसको याँ